आइए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हनुमान जी का नित्य पूजन यानी रोज पूजन हम लोग कैसे कर सकते हैं। पर्वों पर भी आप इसी प्रकार से ये वाला शॉर्ट पूजन आप कर सकते हैं। बाकी जो विधिवत जो पूजन है, षोडशोपचार का पूजन, वो हम लोग किसी और वीडियो में जानेंगे। ये भी शास्त्रीय पूजन है, शास्त्र प्रमाणित पूजन है, पंचोपचार पूजन हम लोग हनुमान जी का जानेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हनुमान जी की फोटो होनी चाहिए हमारे पास, अथवा तो मूर्ति होनी चाहिए, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि आप पंचमुखी हनुमान का ही मूर्ति ये वीडियो देख कर ले आएँ अथवा तो फोटो देख कर ले आएँ। हनुमान जी हनुमान जी ही हैं, आप जैसा भी ले आइएगा हनुमान जी की ही आराधना होने वाली है, ठीक है ना। अब देखिए, यहाँ पर मैंने दिया जलाने के लिए आसन दे रखा है चावल का, और यहाँ पर मैंने पांच बत्तियों वाला दिया जलाया है। वो मैं किसी खास वीडियो में बताऊंगा कि ये पांच बत्तियों वाला दिए की खासियत क्या है। अभी बस आप लोग इस वीडियो में जान गए तो आप लोग भी जलाना शुरू कर सकते हैं हनुमान जी के आगे। अब हमको क्या-क्या सामान चाहिए नित्य पूजन में, तो देखिए हमारे पास पुष्प हैं और हनुमान जी को लाल पुष्प प्रिय है, लेकिन एक खास बात है कि आपको ना तुलसी जी भी हनुमान जी को नित्य चढ़ाना चाहिए। लेकिन जो निषिद्ध दिन है ना, जैसे कि संडे को हम लोग तुलसी नहीं तोड़ सकते हैं, अमावस्या को नहीं तोड़ सकते हैं, पूर्णिमा को नहीं तोड़ सकते हैं, द्वादशी को नहीं तोड़ सकते हैं, और जो विशेष तिथियां होती हैं उन पर जब तुलसी नहीं तोड़ सकते हैं तो पहले की रखी हुई तुलसी भी अथवा तो तुलसी के गमले से गिरी हुई जो सूखी पत्तियां होती हैं ना, वो भी आप हनुमान जी को चढ़ाने का नियम रखिए। रोज तुलसी पत्र चढ़ाइए, ठीक है। और इसकी भी महिमा किसी में खास वीडियो में बता दूंगा कि क्यों ये चढ़ाई जाती है। शॉर्ट में बता दूं तो इससे लक्ष्मी प्राप्ति की साधना है ये ये लक्ष्मी प्राप्ति की साधना है। हनुमान जी को आप नित्य तुलसी चढ़ाइए, देखिए आप दिनों दिन आपके घर में वृद्धि होती जाएगी धन धान्य में। करके देखिएगा ये प्रयोग। और हनुमान जी तो जागृत देवता हैं। फिर आपने पुष्प रख लिया, तुलसी जरूर रखिएगा। और मैंने इसलिए बताया कि निषिद्ध दिनों में चढ़ाइएगा क्योंकि जो हमारा नियम है ना वो खंडित नहीं होना चाहिए, इसलिए अमावस्या है तो पहले से ही तोड़ कर रख लीजिएगा, एक दिन दो दिन पहले ही तोड़ कर रख लीजिएगा। सात दिन तक तुलसी जी बासी नहीं मानी जाती हैं। अब देखिए हमारे पास भोग लगाने के लिए यहाँ पर मैंने एक लड्डू रखा हुआ है और यहाँ पर पानी रखा हुआ है, जल रखा हुआ है, ठीक है। आप इस थाली में जो भी आपके घर में भोग प्रसादी बनती है वो रख सकते हैं, अथवा तो यदि आप नित्य पूजन कर रहे हैं, हनुमान जी का रोज पूजन कर रहे हैं और आपके पास भोजन प्रसादी की व्यवस्था फिलहाल नहीं होती है सुबह सुबह, कई लोग ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं, जल्दी करते हैं, तो आप लोग ऐसे लड्डू रख सकते हैं अथवा तो जो भी आपके पास मिष्ठान उपलब्ध हो वो आप लोग रख सकते हैं। जल जरूर रखिएगा, क्योंकि किसी भी देवी देवता को हम लोग भोग लगाते हैं ना, तो जल रखना अति आवश्यक होता है, ठीक है। और हो सके तो उतना अवॉइड कीजिएगा, स्टील के बर्तन में न दें हम। ये स्टील का बर्तन नहीं है, कांसे का है। अब हमारे लिए स्वयं के लिए आचमनी होना चाहिए। पूजा पाठ का स्थान होगा आपके पास तो ये आचमनी आप लोग रख लीजिएगा। सबसे पहले जब आप पूजन करने बैठें, इसी आचमनी से आपको तीन बार आचमन करना होता है भगवान का नाम लेके। कोई भी भगवान का नाम यदि आपको नहीं आता है, नहीं मालूम है, तो तीन बार राम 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 बोलकर आचमन कर सकते हैं। अथवा तो हरि, माधव, केशव, अच्युत, पुंडरीकाक्ष, ऐसे तीन बार आप भगवान का नाम लेकर आप आचमन कर लेना। चौथी बार में आप हाथ धो लेना, आपके लेफ्ट साइड तरफ हाथ धोना आप, ठीक है। अब देखिए फिर तिलक करना होता है। कोई भी पूजा पाठ हम लोग करते हैं ना, तो सबसे पहले हमको तिलक करना चाहिए। तिलक करने के बाद आपको फिर से हाथ धोना चाहिए। हाथ धोने के बाद हम लोग ये पूजन शुरू करेंगे। देखिए बड़ा ही सिंपल पूजन है, पंचोपचार से हम लोग पूजन करेंगे। पंचोपचार पूजन मतलब क्या होता है जानते हैं? पंचोपचार यानी पांच उपचार, पांच उपचारों से पूजन, और ये शास्त्रीय है। पहला है हम लोग भगवान को तिलक करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग भगवान को पुष्प चढ़ाएंगे। पुष्प तो आप चढ़ाइएगा, साथ में तुलसी दल भी चढ़ा दीजिएगा। फिर उसके बाद तीसरा उपचार होता है धूप दिखाना, चौथा उपचार है दीप दिखाना, और पांचवा उपचार है भोग प्रसादी लगाना। ये पंचोपचार पूजन है, शॉर्ट पूजन है। जो लोग रोज हनुमान जी का पूजन करना चाहते हैं वे लोग इसी उपचार से, पंचोपचार से पूजन कर सकते हैं। बाकी जो सोलह उपचारों द्वारा, जिसको षोडशोपचार पूजन कहा जाता है, वो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वो विधिवत पूजन है, वो किसी तिथि और पर्व पर आप करिएगा। डेली पूजन के लिए ये वाला वीडियो है, ठीक है। अब हम लोग पूजन शुरू करते हैं। अब देखिए पूजन शुरू करने से पहले मैं दीपक जला लूंगा। दीपक इसलिए जलाया जाता है क्योंकि दीपक देवता हमारे साक्षी होते हैं। लेकिन हम लोग पंचमुखी दीपक जलाएंगे ना, तो ये देखिए शुरुआत आपको पूर्व दिशा वाले लौ से करना है, है ना। पूर्व दिशा से फिर आपको क्लॉकवाइज जलाते हुए आना है। ऐसे टेढ़े मेढ़े कोई भी मत जला देना, क्लॉकवाइज आपको जलाते आना है। ये देखिए हमने ये दीपक भी जला लिया है और धूप भी जला लिया है। अब आप लोग पूछेंगे कमेंट में कि ये कौन से तेल का दिया है, तो आप लोग सरसों के तेल का दिया जलाइएगा, ठीक है। अथवा तो तिल का भी जला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुख्यतः सरसों का ही जलाया जाता है हनुमान जी के सामने। अब हम लोग देखते हैं पंचोपचार पूजन। पंचोपचार में मैंने पहले, अब इसको पहले हम लोग एक तरफ रख देते हैं। पंचोपचार में सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि तिलक किया जाता है, तो मंत्र कौन सा? देखिए आप मंत्र बोलते हुए ही करिएगा, क्योंकि मंत्र आधीनस्य देवता, ठीक है, तो मंत्र कोई भी बोलिएगा। हनुमान जी को राम जी का नाम अति प्रिय है, तो आप श्री राम जय राम जय जय राम ये बोलते हुए भी आप हनुमान जी को तिलक कर सकते हैं, अथवा तो ओम हम हनुमते नमः, ओम हम हनुमते नमः, ओम हम हनुमते नमः। अब देखिए मैं राम जी के नाम से तिलक करूंगा हनुमान जी को, इनकी और ज़्यादा प्रसन्नता हमें मिलेगी। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। हमने तिलक कर दिया। अब हम लोग हनुमान अब हम लोग हनुमान जी को पुष्प चढ़ाएंगे। तो पुष्प में हनुमान जी को लाल पुष्प प्रिय होता है, तो हनुमान जी को हम लोग पुष्प चढ़ा देंगे। जो भी हमारे पास पुष्प उपलब्ध हो हनुमान जी को हम लोग वो चढ़ा देंगे। और आपके पास मान लीजिए कभी लाल पुष्प न भी मिले ना, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, जो भी पुष्प होगा आप हनुमान जी को चढ़ा दीजिएगा। ये देखिए अभी हमने हनुमान जी को पुष्प चढ़ा दिया। पुष्प चढ़ाने के बाद तीसरा उपचार है धूप दिखाने का। ये धूप हमने जला लिया था पहले ही, हनुमान जी को हम लोग धूप दिखा देंगे। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। अब अगला उपचार है दीप दिखाने का। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। खूब प्रेम से आप पूजन करिएगा हनुमान जी का। फिर अगला उपचार है नैवेद्य अर्पित करने का, भोग लगाने का। तो हमने भोग की थाली पहले से तैयार कर रखी है, मैंने आपको दिखाया था। ये हम लोग भोग हनुमान जी को अर्पित कर देंगे। भोग अर्पित करने के बाद आप ये मंत्र न याद कर लीजिएगा। ओम प्राणाय स्वाहा, ओम अपानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा। यदि ये मंत्र नहीं भी याद होता है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, बस भगवान को भोग लगाइएगा प्रेम से। शबरी माता ने कोई मंत्र नहीं पढ़ा था राम जी को खिलाने के लिए, केवल प्रेम था माता के हृदय में। आपके हृदय में भी केवल प्रेम होना चाहिए, है ना। ठीक है इतना। तो देखिए आप ये मंत्र हनुमान जी का जब भी पूजन करें तो श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम।
बस ये पंचोपचार पूजन हो गया आपका। कुछ देर में आप ये भोग प्रसादी उठा लेना, सब लोग मिल बांट कर इसे खा सकते हैं। तो इस प्रकार से हनुमान जी का आप नित्य पूजन कर सकते हैं। कोई तिथि पर्व हो और आपको पूजन करना हो तो इसी प्रकार से आप कर सकते हैं। हाँ, यदि कोई आपको विशेष पूजन करना हो तो षोडशोपचार वाला पूजन कभी मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। ठीक है, दोबारा मिलना होगा तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। हरे कृष्ण।